Lesson number 13, exercise 2.3, question number 1, part number 1। इसके अंदर हम एक कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, sum of roots and product of the roots. तो पहले हमें ये पता होना चाहिए कि sum of roots and product of roots क्या होता है। Sum of roots and product of roots. तो अगर देखें हमारे पास ये इक्वेशन है a x square plus b x plus c equal to zero. तो अल्फ़ा और beta are two roots of quadratic equation. अगर ये हमें जो quadratic equation गिवन है इसके मान लिया जाए कि दो रूट्स हैं, एक का नाम है अल्फ़ा, दूसरे का नाम है बीटा। तो इसका मतलब ये होगा कि जो सम ऑफ रूट्स होंगे, सम ऑफ रूट्स जो होगा उसको शो करेंगे एस के साथ, वो होगा अल्फ़ा प्लस बीटा। तो वो होगा minus coefficient of x over coefficient of x square होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्फ़ा प्लस बीटा जो होगा वो माइनस बी ओवर ए होगा। ये बात आपने माइंड में रखनी है, ये सम ऑफ रूट्स होता है। और जो product of roots है वो होता है पी, इसका मतलब होता है अल्फ़ा बीटा, ये होता है constant term over coefficient of x square. तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्फ़ा बीटा जो होगा वो होगा सी ओवर सी ओवर ए। तो इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे। ये देखें, ये एक्सरसाइज है 2.3 Question नंबर 1। इसका सोल्यूशन इस तरह से होगा कि गिवन जो इक्वेशन है x square minus five x plus three equal to zero, तो एस जो होता है वो हम जानते हैं कि ये होता है माइनस बी ओवर ए और जो पी है सी ओवर ए। तो now Sum of roots is equal to ये होगा minus coefficient of x over coefficient of x square. तो इसके अंदर जो कोएफिशिएंट ऑफ x है वो है 5, तो minus time of minus five over one, तो यहाँ से सम ऑफ रूट्स आ जाएगा 5। आल्सो क्या होता है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स? ये होता है constant term over coefficient of x square. तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रोडक्ट है वो आ जाएगा, देखिए यहाँ पर 3 है और उधर 1 है, तो 3 ओवर 1, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है वो आता है 3। इस लेसन में हमने ये सीखा कि अगर कोई गिवन इक्वेशन है और वो quadratic equation है तो उसके अंदर जो सम ऑफ रूट्स हैं और जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हैं वो किस तरह से फाइंड करेंगे। Thank you.